Hi guys, welcome back to my YouTube channel Study Box. I am Sagarika Singh and आज मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ प्रैक्टिस पेपर सेट थ्री। ये सबके लिए अगेन इंपॉर्टेंट है एंड इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको पहले ये दो पेपर्स पे और सैम्पल पेपर भी दे चुकी हूँ, ठीक है। ओके, सो सबसे पहले सेक्शन ए पे आते हैं। Where is Pichwai art famous? Well, spelling is P I C H H W A, Pichwai art famous, और ये आपका लिया गया है राजस्थानी स्कूल से। अच्छा, जब मैंने आपसे अब इससे पहले जो प्रैक्टिस पेपर था वो जब डिस्कस किया था, मैंने आपको उसमें बताया था नाथद्वारा जगह के बारे में जो कि राजस्थान के अंदर था। तो ये भी वहीं से आर्ट जो है, ये वहीं का आर्ट फेमस है, सबसे पहली चीज़। और दूसरी चीज़, पिचवाई आर्ट होता क्या है, ठीक है। तो आपने कभी नोटिस किया, आप कभी राजस्थान गए, आपने नोटिस किया वहाँ पे कि भाई पेंटिंग्स ऐसी होती हैं एंड उसके ना सराउंडिंग्स में यहाँ पे काफ़ी सारी छोटी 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 पेंटिंग्स होती है, प्रॉपर एक स्टोरी बता रही होती है और बीच में भी एक अच्छी सी बड़ी सी पेंटिंग होती है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं पिचवाई आर्ट। एंड राजस्थान के अंदर उस टाइम पे बहुत ज़्यादा ही फेमस थी ये। एंड यहाँ पे काफ़ी सारे टेल्स ऑफ लॉर्ड कृष्ण जी के बारे में बताया गया था। और ये फेमस क्यों थी? क्योंकि इनमें बहुत सारे विविड कलर्स होते थे, टेल्स होती थी एंड बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स होते थे, ठीक है। और इसके बीच में एक सेंटर फिगर जो होती थी वो लगाई जाती थी। तो ये कहाँ पे फेमस थी? नाथद्वारा डिस्ट्रिक्ट में, जो कि है भाई आपका राजस्थानी स्कूल के अंदर, ठीक है। Second, the colour used in the illustration of illustration during the Mughal period were made from, कि भाई उस टाइम पे किस से जो इतने भी कलर्स वो बनाए जाते थे, that is आपके फ्लावर्स की मदद से जितने भी आपके कलर्स वगैरह होते थे वो बनाए जाते थे कब? मुगल पीरियड के टाइम पे, ठीक है। ये वैसे उनके मेन फीचर्स में और जो और जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन दिया है उसमें ये सब मेंशन्ड है। पीडीएफ पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। वरना यहाँ पे आपको स्क्रीन पे फ्लैश ऑन कर दूंगी मैं। Okay, assertion is facts. Fact क्या है भाई? Artist of Deccan miniature painting are initiated European naturalism, कि भाई जितने भी आर्टिस्ट थे जो डेक्कन मिनिएचर पेंटिंग के टाइम पे थे उन, उन्होंने इनिशिएट किया था यूरोपियन के नेचुरलिज्म को और थ्री डायमेंशनल इफेक्ट को। तो बिल्कुल सही बात है कि हाँ भाई थ्री डायमेंशनल इफेक्ट तो हमने जो पेंटिंग्स वगैरह थी उसमें देख सकते हैं। एंड इसका एग्जांपल आप ले सकते हो भाई, जो कि मैंने आपको फ़ोटोज़ दिखाई थी जब मैं वीडियो पढ़ा रही थी, उसके बीच में जब आपको मैंने फ़ोटोज़ दिखाई थी तो उसमें थ्री डायमेंशनल इफेक्ट हम लोग जितनी भी पेंटिंग्स वगैरह थी उसमें देख सकते हैं, ठीक है। And the second reason is कि भाई geometry plays a significant role in the symmetrical arrangement of Deccan miniature. ये ज्योमेट्री का बहुत अच्छा ही रोल था। इसका best example is your Chand Bibi playing polo. उसमें अगर आप प्रॉपर यहाँ पे ऊपर के होराइजन में देखोगे या फिर नीचे जो यहाँ पे पॉन्ड बना हुआ है, फिर लेक बना हुआ है, उसमें देखोगे तो आपको प्रॉपर उसमें दिखाई देगा कि हाँ जितना इधर है, अगर थ्री वाटर बर्ड्स इधर है तो थ्री वाटर बर्ड्स इधर भी हैं। तो क्या geometry plays a significant role? तो येस, तो दोनों ही बातें यहाँ पे ट्रू है एंड आर ये is a correct explanation of A, so yes it's true.
ठीक, okay. Who is considered to be the father of Mughal art, that is Akbar, because Akbar के टाइम पे काफ़ी सारी इलस्ट्रेशंस वगैरह बनी थी, वॉल्यूम्स बनी थी, एंड जितने भी आपके कह लो टेक्स्ट वगैरह उसको भी इन्होंने इलस्ट्रेशन करवाई थी, उनका रामायण महाभारत हो गया, इन सब चीज़ों का, ठीक है। तो फादर ऑफ मुगल आर्ट किसको कहा जाता है? अकबर को, याद रखने वाली चीज़ है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसकी भाई, in Chaugan player how many women are seen in this game involve involving a ball, sticks, horses and players. याद रखना, अब ये आगे भी आप इसी प्रैक्टिस पेपर में क्वेश्चन देखोगे, चौगान प्लेयर और चांद बीबी प्लेइंग पोलो, इसमें प्लीज़ कंफ्यूज मत होना एंड क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, बिकॉज दोनों में ही वुमेन हैं, वो पोलो खेल रही हैं, बॉल्स हैं उन, उनके पास जिसके साथ वो खेल रही हैं, फिर स्टिक्स है और वो हॉर्सेस में बैठी हुई हैं, दोनों ही बहुत सिमिलर सिमिलर सी हैं, तो ध्यान से पहले क्वेश्चन को दो तीन बार पढ़ना, उसके बाद ध्यान देना, ठीक। चौगान प्लेयर जो है ये है आपका भाई राजस्थानी स्कूल का, ठीक है, और चांद बीबी ये है आपका डेक्कन स्कूल का, ठीक है। एंड जो चौगान प्लेयर है तो उसकी बात कर रहे हैं तो वहाँ पे हम लोग देख सकते हैं वहाँ पे छः जो वुमेन है वो खेल रही हैं आपका पोलो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, असर्शन भी, Jamini Roy started painting in the style of Kalighat Pata painting. भाई जामिनी रॉय ने शुरू की थी, तो हाँ भाई शुरू की थी कालीघाट पट्टा पेंटिंग, येस। इसका एक एग्जाम्पल ले लो, मदर एंड चाइल्ड, ठीक है। He rediscovered the beauty of folk art and redefined into modern art, तो येस ये सब बिल्कुल बातें सही हैं, अगर आपने नोट्स पढ़े हैं आपको ये बात पता है, ठीक है, तो ये बिल्कुल टिक हो गया। He tried cubistic painting influence by European cubism, तो नहीं, सबसे पहली चीज़ तो देखो आपको क्वेश्चन में दिख गया कि यहाँ पे हम लोग फोक आर्ट की बात कर रहे हैं, यूरोपियन क्यूबिज्म है, तो नहीं ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर क्यूबिज्म जिसने शुरुआत की थी, जिसने उस पर काम किया था, that is Gaganendranath Tagore, not Jamini Roy, ठीक है। So both A and R are true. इसका आंसर क्या है कि भाई A is true but R is false. क्यों? क्योंकि भाई जामिनी रॉय के बारे में ये बात तो बिल्कुल ठीक है, बट ही ट्राइड, अगर अब ही की जगह यहाँ पे गगनेंद्रनाथ टैगोर होता तो हम भले ही मान जाते कि हाँ भाई बिल्कुल ठीक है, उन्होंने यूरोपियन क्यूबिज्म से बिल्कुल सही काम किया था, उन्होंने ही उस पर काम किया है और उनकी जितनी भी पेंटिंग्स है वो उससे इन्फ्लुएंस्ड है। बट यहाँ पे ही लिख दिया, ही माने यहाँ पे कौन है, प्रोनाउंस पढ़े हैं ना, जामिनी रॉय, तो नहीं, ऑब्वियसली नहीं, तो A is true but R is false, ठीक, option C. Before miniature painting the manuscripts were done on, जब तक मिनिएचर पेंटिंग नहीं आई थी तब तक जितनी भी आपकी पेंटिंग्स वगैरह होती थी वो कहाँ की जाती थी, तो इसका आंसर इज पाम लीव्स, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन लास्ट ईयर के सैम्पल पेपर में भी था कि भाई कहाँ पे की जाती थी, तो पाम लीव्स इसका आंसर है। और अदर यूटेंसिल्स नहीं होते थे, कैनवस तो अभी बिल्कुल भी नहीं होते थे एंड वॉल्स तो हम लोग इतने एंशियंट टाइम की बात नहीं कर रहे हैं, बस मिनिएचर पेंटिंग से पहले की बात कर रहे हैं कि कब कहाँ पे की जाती थी, तो पाम लीव्स पे, ठीक है। Which Mughal ruler prepared illustration of manuscript of Ramayana and Mahabharata. मैंने आपको अभी जस्ट ऊपर बताया था कि uh, अकबर के टाइम पे ही बहुत सारी जितनी भी इलस्ट्रेशंस वगैरह थी वो की गई थी, तो that is Akbar is the right answer. Aurangzeb नहीं है, हुमायूं भी नहीं है, बाबर भी नहीं है। ओके, सेक्शन बी पे आते हैं, the three dimensional of the sculpture. Okay, यहाँ पे आपको बात की गई है Santhal family and triumph of labour के बारे में, एंड यहाँ पे उसको आपको एक्सप्लेन करना है। जब भी एक्सप्लेन करने जाओगे याद रखना आंसर लिखोगे आप क्वेश्चन पेपर पे, क्वेश्चन पेपर को देख करके आंसर लिखोगे शीट पे कि भाई सेक्शन बी आंसर नाइन चॉइस वन, ठीक है। अगर यहाँ पे आपको नहीं गिवन है कि ये ए है या फिर ये बी है, सीधे ऐसे ही रॉ गिवन है जैसे मैंने दे रखा है, तो वहाँ पे आप याद से मेंशन करना कि चॉइस वन आप इसको कह रहे हो एंड चॉइस टू आप इसको कह रहे हो, ठीक है। तो आप जो जो चॉइस लिखोगे उसके अकॉर्डिंग आप आंसर लिखना उसके बाद, और क्वेश्चन नंबर का प्लीज़ ध्यान से लिखना, पता चले आंसर आप इसका कर रहे हो चॉइस टू का एंड लिख आप आंसर इसका रहे हो, तो ऐसा मत करना, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले आपको संथाल फैमिली और ट्रायम्फ ऑफ लेबर समझाना है। संथाल फैमिली इज बेसिकली बनाई है आपकी रामकिंकर बैज ने, और ट्रायम्फ ऑफ लेबर बनाई है आपके डी पी राय चौधरी ने, ठीक है। सो अब आप यहाँ पे प्रॉपर उसके सेवन टू नाइन पॉइंट्स जो मैंने आपको पहले कराया था वो यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाले हो। Name two famous sculptures and their art work that reflect the condition of poor in that time of that time. तो भाई यहाँ पे आप दो कोई भी आर्ट वर्क जो कि आपको पसंद है, Sculpture पसंद है, आप बता सकते हो। तीन है टोटल, आप उसमें से भी कोई दो बता सकते हो। फॉर एग्जांपल संथाल फैमिली जो कि रामकिंकर बैज ने बनाई है अगेन, एंड क्राइज अनहर्ड जो कि आपके अमरनाथ सहगल ने बनाई है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट is कि भाई write a short note on the origin and development of Indian national flag के बारे में आपको यहाँ पे बताना है, एंड उसका ओरिजिन एंड डेवलपमेंट। अब जब आप ये बताने जाओगे तो आप यहाँ पे सब बताओगे कि हाँ भाई कैसे जो हमारा इंडियन नेशनल फ्लैग है वो तीन स्टेजेस से निकला है। फर्स्ट is कि भाई आपका वो जो 1906 में था, ठीक है, अगस्त सेवन नाइनटीन ज़ीरो सिक्स वो जो पारसी बेगन स्क्वायर वाला था। सेकेंड is कि भाई आपका 1921 में जो हुआ था Indian National Congress and Congress committee वाला सीन। एंड जो थर्ड है वो है आपका भाई जो हमारा फाइनल फ्लैग बना है अब कि जुलाई 22 1947 को जब हमारा फ्लैग निकल कर के आया, अब इसके बारे में आप एक्सप्लेन करोगे। अब इसके बाद आपसे क्वेश्चन और भी कुछ पूछ रहा है क्या, तो येस डेफिनेटली पूछ रहा है। हमसे यहाँ पे पूछ रहा है उसका सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस, और यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई 24 स्पोक्स क्या दिखाते हैं, ठीक है। अब आपको इतना सब लिखना है वो भी दो नंबर के क्वेश्चन में, तो ये आपके लिए वैसे बहुत ही ईजी भी चीज़ है कि आपको भले भले ही खाली थोड़ी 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 चीज़ें लिखनी है, बट लिखनी सब है क्योंकि आपसे पूछा सब गया है।
ठीक है। और जब आपसे ये दोनों चीज़ें स्पेशली पूछी गई तो इनको तो आप अच्छे से समझाने ही वाले हो कि हाँ भाई कैसे जो आपका इंडियन नेशनल फ्लैग है उसका कलर सैफरॉन कलर का क्या मतलब है, courage and sacrifice, white colour का मतलब है truth and peace, and green colour का मतलब है फेथ एंड शिवलरी। फिर इसी के बाद अशोका चक्र क्या दिखाता है भाई, अशोका चक्र दिखाता है प्रोग्रेस ऑफ नेशन, या फिर अशोका चक्र को हम और किस नाम से जानते हैं, that is the wheel of law. This is very important guys, the wheel of law. इसके ऊपर आपका एक नंबर का क्वेश्चन भी आता है कि भाई अशोका चक्र को हम लोग द व्हील ऑफ लॉ के नाम से भी जानते हैं या फिर किस नाम से और जानते हैं, तो ये, ये इसका नाम है, ठीक है। फिर इसका वाइसा वर्सा भी हो सकता है कि द व्हील ऑफ लॉ को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो अशोका चक्र, ठीक है। फिर जो 24 स्पोक्स हैं वो क्या दिखाते हैं, तो वो भाई दिखाते हैं 24 आवर्स प्रोग्रेस, ठीक है। अब next question, how did the Indian artist through their paintings and art works inspired the feeling of nationalism with the masses. Okay, देखो ये जो क्वेश्चन है आपको समझने की ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है, और मैं आपको इसको प्रॉपर आंसर दिखाऊंगी आपको लिखना कैसे है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है कि भैया हमारे इंडियन आर्टिस्ट जो थे उन्होंने कैसे मदद की थी जितने भी हमारे मासेस या फिर कॉमन पीपल हैं उनको फ्रीडम स्ट्रगल की जो रेस है उसमें लाने में कैसे मदद की थी, उनके अंदर नेशनलिज्म की फीलिंग को जगाने में। अब आपको बताना है अपना ओपिनियन कि आप उस टाइम पे कैसे इंडियन आर्ट जो है वो रिवाइव किया गया था या फिर इंडिपेंडेंस ने उसने कैसे मदद की थी, जितने भी आपके आर्टिस्ट उन्होंने कैसे मदद की थी। एंड इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है राजा रवि वर्मा का कॉन्ट्रीब्यूशन। अब इसका आंसर जब आप लिखोगे तो आप ऐसे लिखने वाले हो, तो ये है आपका वो आंसर जो मैं आपको बता रही थी कि आपको लिखना है, वो ऐसे ही लिख के आओगे आप, ठीक है। आंसर 10 चॉइस 2, ठीक है। अब इसका आप स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख लो कि आपको कैसे आंसर फ्रेम करना है। सबसे पहली चीज़ तो ये, जब भी आप अपना आंसर लिखोगे तो आप सबसे पहली चीज़ ये लिख रहे हो एंड इस ये आपको मिलेगा भाई जो नेशनल फ्लैग ऑफ इंडिया वाला जो मैंने पीडीएफ डाला हुआ है उसके कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन आर्टिस्ट के अंदर, ठीक है। ये आपने वहाँ से उता-, उतारा एंड वहाँ से आकर के लिख दिया। एंड आपसे जो क्वेश्चन है, आपसे क्वेश्चन पहले पार्ट में ही यही पूछ रहा है कि भाई आप बताओ कि कैसे जो आपके इंडियन आर्टिस्ट थे उन्होंने कैसे कंट्रीब्यूट किया है इंडियन स्ट्रगल मूवमेंट में। तो आपने वो बता दिया कि भाई भारत माता का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा। चलो भाई ठीक है। फिर आपसे पूछा गया कि आप बताओ हमें राजा रवि वर्मा का क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो यहाँ पे आपने उनके बारे में बताया कि भाई वो केरला से थे, उन्होंने वेस्टर्न ऑयल पेंटिंग टेक्निक्स का यूज़ किया है। अब मेन बात क्या है इसमें, मेन बात है भाई कि उन्होंने इंडियन माइथोलॉजी, क्लासिकल लिटरेचर पे काम किया, ऐसे सब्जेक्ट्स पे काम किया जिससे कि जो लोग हैं वो ईजिली कनेक्ट कर पा रहे थे उनसे। एंड इसी के साथ साथ उन्होंने Rama vanquishing pride of the ocean, जो उनका मेजर वर्क है, आप उसके बारे में यहाँ लिखोगे, ठीक है। उसके बाद उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ही रियलिज्म का यूज़ किया, अकेडमिक रियलिज्म का, बहुत सारे पॉपुलर एपिक्स के ऊपर काम किया, स्पेशली रामायण के ऊपर काम किया, महाभारत के ऊपर काम किया। इनसे लोग इतना ज़्यादा ही प्रभावित हो गए थे कि इनकी जो पेंटिंग्स थी वो कैलेंडर्स में आने लग गए और लोग उस कैलेंडर्स को खरीदने लग गए, ठीक है। एंड ओलियोग्राफ्स बनना शुरू हो गए। रिमेंबर जब मैं चैप्टर पढ़ा रही थी मैंने आपको तभी ये बात बताई थी कि कैसे जो ओलियोग्राफ्स वगैरह थे वो बनने शुरू हो गए थे। एंड दैट्स हाउ जो राजा रवि वर्मा का काम था, कॉन्ट्रीब्यूशन था, वो यूज़ हुआ था आपके भाई नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट में, ठीक है। तो this is how you will gonna write your answers, ठीक है। अब हम लोग वापस अपने बढ़ते हैं क्वेश्चन के ऊपर, दैट इज क्वेश्चन 10 हो गया हमारा complete. Now question number 11, artist from Bengal school in their painting reflected the emotion pain agony. अब यहाँ पे आपको बता दिया गया है कुछ कुछ चीज़ें, pain, agony, suffering, helplessness, sorrow और बंगाल स्कूल। अब आपको बताना है कि भाई किसके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, कौन सी पेंटिंग है। तो यहाँ पे आप दो पेंटिंग्स के बारे में लिख सकते हो, कोई भी दोनों में से एक। एक हो गई आपकी जर्नीज एंड और एक हो गई आपकी शिवा एंड सती, बिकॉज हम लोग दोनों में देख सकते हैं कि हाँ भाई pain, suffering, agony, sorrow, helplessness सब दिख रहा है हमें, ठीक है। तो जर्नीज एंड आपकी बनाई है रविंद्रनाथ टैगोर ने एंड शिवा एंड सती आपकी बनाई है नंदलाल बोस ने। तो आप हर एक चीज़ यहाँ पे मेंशन करने वाले हो, आर्टिस्ट का नाम, मेथड, टेक्निक, क्या क्या उसमें क्या किस तरीके से उस पूरा आर्ट वर्क को काम किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट इज भाई द फेमस Sculpture पीवी जानकीराम ने बनाई है ये। अब आपको पीवी जानकीराम के बारे में अगर पता चल गया है ये, अगर आपको ये पता चल गया है तो आपको पता चल गया कि हाँ भाई गणेशा जो इनका Sculpture है उसके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। अब आपको यहाँ पे उसके बारे में बताना है हर एक चीज़, ठीक है, किसने बनाया है और क्या बनाया है, ठीक है। एंड मीडियम टेक्निक, मीडियम और टेक्निक क्या यूज़ की गई है भाई, वायर टिन ऑक्सीडाइज कॉपर का यूज़ किया गया है और फिर मॉडर्न स्कूल का है, national gallery of modern art से ली गई है ये वाले Sculpture. अब उसके बारे में यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी with the specific reference to the painting Radha Bani Thani के बारे में समझाना है यहाँ पे। राधा बनी ठनी, ठीक है, कैसे भाई कैसे उसका कलर बहुत अच्छे से यूज़ किया गया है, आप हर एक चीज़ बताने वाले हो यहाँ पे एक्स वाई जेड। और दूसरा है आपका मारू रागिनी, आप उसके यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाले हो कि कैसे भाई डेजर्ट के ऊपर जो वो कैमल है वो कैसे है वहाँ पे, एंड जो उसके ऊपर किंग एंड क्वीन बैठे हुए हैं उनका क्या रोल है, ठीक है। तो चॉइस वन या चॉइस टू आपको जो अच्छी लगे आप वो लिख दोगे। Radha Bani Thani is by Nihal Chand and Maru Ragini is by Sahibdin. Next is भाई कि, uh, his painting has been displaying a wonderful combination of deep contemplation of Sufism and great devotion for music. Identify, okay, ये डेक्कन स्कूल की पेंटिंग है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो सूफिज्म के बारे में भी बताया हुआ है एंड डिवोशन फॉर म्यूजिक के बारे में बताया गया है। सिर्फ और सिर्फ एक ही पेंटिंग, खैर दो ही पेंटिंग है डेक्कन स्कूल के अंदर, ठीक है। एक हो गई आपकी ये पोलो वाली और दूसरी हो गई आपकी भाई ये सूफिज्म वाली, ठीक है, devotion for great music and all. अब ये हो गई आपकी हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया आमिर खुसरो वाली पेंटिंग एंड उसको यहाँ पे आप एक्सप्लेन करोगे। अब ये जो, ये जो नेक्स्ट पेंटिंग है जिसके बारे में आपको मैं ऊपर भी बता रही थी कि भाई आप ना ध्यान से देखना क्वेश्चन पेपर में कि आपसे क्या पूछा गया है, ठीक है। आपने यहाँ पे देखा भाई पोलो और चौगान, सबसे पहले हमने ये वर्ड पकड़ा, हाँ भाई चलो भाई ये हो गया हमारा चौगान प्लेयर, ठीक है। बट ऐसा नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें सारी चीज़ें उन्होंने बिल्कुल आपको रेक्टिफाई कर दिया है कि हाँ भाई देखो ये ये चीज़ें हैं, क्या क्या चीज़ें हैं भैया।
फोर वुमेन है। अगर फोर वुमेन है तो इट्स डेफिनेटली भाई आपका यहाँ पे है चांद बीबी प्लेइंग पोलो, ठीक है, क्योंकि चांद बीबी में है आपकी चार फीमेल्स, ठीक है, जो हॉर्सेस पे बैठी हुई हैं, ठीक है, एंड एक बीच में एक फिगर है, दैट्स इट। और वहीं आपके अगर हम लोग बात करें चौगान प्लेयर की, तो चौगान प्लेयर में आपकी छः फीमेल्स हैं, ठीक। और यहाँ पे उन्होंने पूरा बता दिया कि भाई आपको स्पष्ट हो जाए कि हम लोग डेक्कन स्कूल की बात कर रहे हैं, भाई बर्ड्स हैं, फूड है, पॉन्ड्स है, हिल्स है, बिल्डिंग्स है, सब कुछ बता दिया इन्होंने। फिर मिडल फोरग्राउंड में भी हमें कोई दिख सकता है कि कोई एक रेफरी भी है, फोर वुमेन है, सब बता दिया यहाँ पे इन्होंने। अब आपको बताना है इस पेंटिंग के बारे में, टाइटल क्या है इस पेंटिंग का, तभी उन्होंने टाइटल पूछा है। और अगर टाइटल ठीक है तो भाई पूरी पेंटिंग ठीक है आपकी, ठीक है। टाइटल बताना है, फिर उसका पेंटर, कोई पेंटर नहीं है इसमें, सब स्कूल और इसका मीडियम कि भाई कहाँ से है और क्या इसका मीडियम है। तो अब यहाँ पे हर एक चीज़ बता दोगे और आपके दो नंबर पक्के, ठीक है। तो ध्यान से पहले क्वेश्चन को पढ़ लेना पूरा, ठीक। अब सेक्शन सी के ऊपर आते हैं भाई। First one is Abanindranath Tagore is known for the Bengal school. Okay, यहाँ पे आपको अबिंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में बताना है एंड यहाँ पे आपको बताना है salient features of Bengal school के बारे में। सो, आप इसका आंसर जब फ्रेम करोगे, आप जो मैंने पॉइंट्स में लिखा है आप उसको पैराग्राफ में लिख देना। पॉइंट्स में चाहते हो तो एटलीस्ट ऐसा करना कि दो से तीन पॉइंट्स को एक साथ लिखना है पैराग्राफ में, फिर अपने पैराग्राफ चेंज कर लेना, ठीक। नंबर देखो कटने को नहीं कटेंगे आपके एग्जाम में कि अगर आप पॉइंटर्स में लिख के आओ, बट एक अच्छा इंप्रेशन बनाना है अपने टीचर के सामने तो प्लीज़ आई वुड रिकमेंड कि थोड़े थोड़े पैराग्राफ्स में लिखो, ठीक है। सीधे पॉइंट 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 मत कर देना। पॉइंट्स मैंने आपकी ईजी के लिए आप ईजिली उसको लर्न कर सको, इसलिए मैंने पॉइंट्स में दिए, ठीक है। वहीं आपकी बात करें अगर सेकंड फीचर्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो भाई ये आप प्रॉपर पॉइंट्स में लिख सकते हो, ठीक है, इसमें कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे आप लिखने वाले हो ओरिजिन एंड डेवलपमेंट को यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन कर दोगे। एंड इसी के अंदर आपके जितने भी पेंटर्स हैं सबके नाम यहाँ पे दिए हुए हैं। अबिंद्रनाथ टैगोर जी का जो टेम्परा एंड वॉश टेक्निक है, जो उनका मेन काम है, वो भी काम यहीं पे दिया हुआ है, ठीक है। और उनको फादर ऑफ बंगाल स्कूल क्यों बोला जाता है, इसका भाई सिंपल सीधा से रीज़न रीज़न यही है कि उन्होंने वॉश एंड टेम्परा जो आर्ट है, जो टेक्निक है, उसको इंट्रोड्यूस किया था। एंड इसी के साथ साथ इन्होंने काफ़ी सारे जो आपके पेंटर्स थे उनको ये काफ़ी फोर फ्रंट में लेकर के आए थे, ठीक है। Okay, next, the rulers of Mughal school sometimes through their artist produce paintings which are secular in nature. अब अगेन यहाँ पे देखो आपसे क्वेश्चन में बोला गया है कि हाँ भाई समटाइम्स वो ऐसा करते थे कि भाई वो सेकुलर एटीट्यूड दिखाते थे, समटाइम्स भाई डिवाइन दिखाते थे, सूफी ट्रेडिशन दिखाते थे। तो अब आपको बताना है यहाँ पे कि क्या वो सेकुलर थे, which according to you can be secular representation. अच्छा आपसे पूछा ही नहीं हुआ कि क्या वो थे कि नहीं थे, कि उनके अकॉर्डिंगली कि हाँ भाई सीधे बताओ हमें कि कौन सा ऐसा सेकुलर एटीट्यूड दिखा रहा है, किस थीम के ऊपर दिखा रहा है। So that's the reason I told you guys कि भाई आपको नहीं फ़र्क पड़ना चाहिए कि भाई वो सेकुलर थे नहीं थे, क्या था। आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली पूछ देते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन भी ये देखोगे आप कि भाई were secular nature Hindu gods, ये जो आपने वर्ड्स पकड़े हैं तो भाई उनके हिसाब से कि वो सेक्युलर थे तब आपको उसी के अकॉर्डिंग बताना है। एंड जो आपका कबीर एंड रैदास है and Krishna lifting mount Govardhan, इस आंसर के लिए भाई आपका है कबीर एंड रैदास, ठीक है। एंड ये जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके लिए आपका आंसर है भाई कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि भाई इन जो दोनों पेंटिंग्स है इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि भाई कैसे जो हमें सेक्युलर एटीट्यूड दिखाई दे रहा है मुगल्स का, ठीक है। मुगल्स ने भले ही भाई बहुत सारे ऐसे टेम्पल्स तोड़े हैं, कुछ भी है, बट आपको अगर पेंटिंग में पूछा गया है कि हाँ भाई आपको बताना है तो that means you have to one number खो दो अपने। हो ओके, ठीक है। सो नेम द आर्टिस्ट एंड आपको पेंटिंग बतानी है, यहाँ पे उसका सब्जेक्ट मैटर और क्या क्या चीज़ें हम लोग देख सकते हैं इस पेंटिंग से और कॉम्पोजिशनल अरेंजमेंट, ठीक है। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम ऐसे सही है, मुगल से रिलेटेड है कि भाई हिंदू गॉड से सेकुलर नेचर दिखा रहे हैं, तो आपको बताना है कि कौन सी ऐसी मुगल पेंटिंग है जिसमें हम लोग इसके बारे में देख सकते हैं। प्रॉपर नेम बताना है आर्टिस्ट का, पेंटिंग का, फिर उसके अंदर क्या मैसेजेस आप देख सकते हो, कॉम्पोजिशनल अरेंजमेंट, ठीक है। ओके, तो well with this your sample paper, practice paper is complete. Well here are two questions. Number one A part इसकी भाई in which style lines are more important than colours, कि भाई लाइंस का यूज़ करना किसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कलर्स से। तो it's a little hard for you guys, ठीक है। आप बट इसका आंसर मुझे बताओ कि आपको क्या समझ आ रहा है, फिर आपको क्या लग रहा है in the comment section, I will like the right one, ठीक है। एंड अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं, मुझे, मैं आपके जो आंसर है वो आपका छः मार्च से पहले अपलोड कर दूंगी, so don't worry about that. And B part is कि भाई फाल्कन ऑन बर्ड रेस्ट पे कौन से टेक्स्ट में, किस स्क्रिप्ट में लिखा गया है जो आंसर है, जो वर्ड्स हैं वहाँ पे बहरी है, उत्तम है, जहांगीर पट स्वाहा है, तो किस टेक्स्ट में लिखा हुआ है आपको यहाँ पे वो बताना है। सो आई होप आपको इसका आंसर तो अच्छे से आता हो, इसका नहीं भी आता है कोई बात नहीं, आता है तो very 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 good guys, ठीक है। So well I will see you guys in the next video, that is last set बचा है हमारा सेट फोर बचा हुआ है। एंड मैं इसके बाद लाइक इसी वीडियो के बाद मैं आपके लिए एक टेस्ट पेपर अपलोड कर दूंगी, ठीक है, जो कि एंटायरली बेस्ड होगा आपके ऑन योर सैम्पल पेपर, ठीक। तो आप जा कर के उसको बिल्कुल अपने जो एग्ज़ाम है ना उससे पहले या एक दिन पहले, ज़्यादा फिफ्थ है कल, तो आप जा कर के उसको टेस्ट करो आपने आपको कि आपने कितना अभी तक आप चार सैम्पल पेपर भी कर चुके हो, ठीक है, तीन आप प्रैक्टिस पेपर कर चुके हो, तो आपको कितना आता है, और वो पूरा का पूरा आपका सैम्पल पेपर के ऊपर ही बेस्ड है। तो जाके अपने आपको टेस्ट करो एंड टिच दो घंटे बैठना और अपनी राइटिंग स्पीड पे और किस तरीके से आप आंसर लिख रहे हो उसको चेक करना, ठीक है। So well all the very very best for your preparations and for your upcoming exam. Stay tuned for the set four. Bye.